Hello friends, welcome to Roshan Ki Class YouTube channel. आप सभी का आज के इस पाठ्य योजना की वीडियो में एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम देखेंगे गणित की पाठ्य योजना और कक्षा होगी हमारी दसवीं, तो बस पूरी वीडियो देखिएगा ध्यान से, बस इतना ही रिक्वेस्ट है। और वीडियो देखने के बाद अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। अगर आप लोगों को आज के पहले पाठ्य योजना बनाने नहीं आता है या फिर दिक्कत आती है पाठ्य योजना बनाने में, तो आज की वीडियो देखने में के बाद आप लोगों को पाठ्य योजना बनाते समय कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। बस पूरी वीडियो स्टेप बाय स्टेप देखिएगा, स्किप मत करिएगा वीडियो को, जिससे मैं इस वीडियो में जो भी चीज़ें आप लोगों को पाठ्य योजना से रिलेटेड बता रहा हूँ वो आप लोग बारीकी से सीख सकें। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। यहाँ पे सबसे ऊपर देख लीजिए, सबसे पहले आपको पाठ्य योजना संख्या लिखनी होती है। जैसे यहाँ पे लिखा गया दैनिक पाठ्य योजना छब्बीस, इसी तरीके से आपको दैनिक पाठ्य योजना नंबर या फिर आपके कॉलेज में कहते हैं सिर्फ पाठ्य योजना संख्या लिखने के लिए, तो सिर्फ पाठ्य योजना संख्या लिखिएगा। इसके बाद आपको विद्यालय का नाम लिखना है, जिस विद्यालय में आप पाठ्य योजना पढ़ाने के लिए जाएंगे, ना कि जिस विद्यालय में आप लोग पढ़ते हैं उसका नाम नहीं लिखना है। जिस विद्यालय में आपकी ट्रेनिंग लगेगी उस विद्यालय का नाम लिखना है। कक्षा पहले ही बता चुका हूँ, दसवीं है। विषय है आपका गणित। दिनांक यहाँ पे लिखना होता है, जिससे ये पता चलता है कि आपने किस डेट पे कौन सी पाठ्य योजना पढ़ाई थी, क्योंकि सिर्फ एक ही पाठ्य योजना तो आपको पढ़ानी नहीं होती, पंद्रह दस इस तरीके से पाठ्य योजना पढ़ानी होती है। तो पता होना चाहिए, एग्जामिनर चेक करता है जब फाइल तो उसको पता होनी चाहिए कि किस डेट पे आपने कौन सी पाठ्य योजना पढ़ाई थी। कालांश उसके बाद लिखना होता है किस कालांश में, यानी कि किस पीरियड में, काफ़ी कॉलेजेस में इसको चक्र भी लिखते हैं, किस पीरियड में जाएंगे इस चैप्टर को पढ़ाने के लिए। समयावधि, समयावधि तीस मिनट का है। अगर आपके कॉलेज में कहते हैं कि तीस मिनट की क्लास लीजिए या फिर कभी कहीं कहीं पैंतीस मिनट या चालीस मिनट की क्लास भी होती है, तो आपके अनुसार है, यहाँ पे समय चेंज हो जाएगा। और लास्ट में यहाँ पे आता है प्रकरण। प्रकरण हमारा आज का है बहुपद। ठीक है, काफ़ी आसान टॉपिक है, इसको आप आराम से पढ़ा सकते हैं। इसके आगे लिखना होता है आपको, देखिए यहाँ पे शिक्षण प्राप्य उद्देश्य, और इस तरीके से दूसरा कॉलम में लिखना होता है अपेक्षित व्यवहारगत परिवर्तन। शिक्षक यहाँ पे शिक्षण प्राप्त उद्देश्य को ही आप विशिष्ट उद्देश्य भी लिखते हैं, यानी कि आप शिक्षक हैं, एक तरीके से आप छात्राध्यापक या फिर छात्राध्यापिका हैं, तो आप शिक्षक ही हैं इस समय प्रेजेंट टाइम में, तो आपका उद्देश्य क्या है ये चैप्टर पढ़ाने का। इसके पहले काफ़ी कॉलेजेस में सामान्य उद्देश्य लिखने के लिए हेडिंग लिखा जाता है, जिसमें आपका गणित का विषय जैसे आज पढ़ा रहे हैं तो गणित विषय पढ़ाने का क्या-क्या उद्देश्य है आपका, उसको लिखते हैं कम से कम चार से पाँच पॉइंट लिखना है। अगर आप लोगों को सामान्य उद्देश्य गणित का, तो आप बाकी कोई भी वीडियो मेरी उठा के देख लीजिएगा, प्लेलिस्ट में जाइए गणित वाले मैथ वाले प्लेलिस्ट में math lesson plan के, उसमें से आप सामान्य उद्देश्य लिख लीजिएगा। लेकिन काफ़ी कॉलेजेस में सामान्य उद्देश्य नहीं लिखने के लिए बोलते हैं, सिर्फ विशिष्ट उद्देश्य या फिर शिक्षण प्राप्य उद्देश्य डायरेक्ट लिखते हैं। तो यहाँ पे आपका जो टॉपिक है उसको पढ़ाने के बाद बच्चे क्या-क्या सीखेंगे उसके बारे में यहाँ पे पॉइंट वाइज लिखा जाता है। तो सबसे पहले यहाँ पे देखिए लिखा गया है ज्ञानात्मक।
ठीक है, ज्ञानात्मक, इसमें देखिए दो पॉइंट लिखा गया, छात्र बहुपद के बारे में प्रत्यास्मरण कर सकेंगे। दूसरा पॉइंट है, छात्र बहुपद के बारे में प्रत्याभिज्ञान कर सकेंगे। थोड़ा सा धुंधला दिखेगा हो सकता है, लेकिन आप लोग ध्यान से सुनिएगा, मैं सारी चीज़ें यहाँ पे बता दूंगा, वो पढ़ दूंगा, जिससे आप लोगों को कोई दिक्कत नहीं आएगा। दूसरी हेडिंग है यहाँ पे अवबोध। अवबोध में देखिए लिखा गया छात्र बहुपद का वर्गीकरण कर सकेंगे। दूसरा पॉइंट है छात्र बहुपद को उदाहरणों द्वारा पहचान सकेंगे। ठीक है, तीसरा है ज्ञानोपयोग। ज्ञानोपयोग में देखिए लिखा गया छात्र बहुपद से प्राप्त ज्ञान प्राप्त ज्ञान का उपयोग अपने दैनिक जीवन में ग्रहण कर सकेंगे। दूसरा पॉइंट है छात्र बहुपद का विश्लेषण कर सकेंगे। ठीक, नेक्स्ट है यहाँ पे देखिए कौशल। कौशल में देखिए लिखा गया छात्र बहुपद की जानकारी प्राप्त करने में कुशलता प्राप्त कर सकेंगे। दूसरा पॉइंट है छात्र बहुपद की समीकरणों को हल करने की दक्षता प्राप्त कर सकेंगे। पांचवा पॉइंट है यहाँ पे अभिरुचि। अभिरुचि में देखिए लिखा गया है यहाँ पे छात्र बहुपदों बहुपदों वाली समीकरणों का अध्ययन करने में के प्रति रुचि उत्पन्न कर सकेंगे। दूसरा पॉइंट यहाँ पे छात्र बहुपदों वाली समीकरणों का पर विचार विमर्श करने के प्रति रुचि उत्पन्न कर सकेंगे। और लास्ट में छठवां यहाँ पे पॉइंट है अभिवृत्ति। अभिवृत्ति में देखिए यहाँ पे लिखा गया है छात्र बहुपदों वाले समीकरण के प्रति यहाँ पे समीक्षात्मक दृष्टिकोण का विकास कर सकेंगे। दूसरा पॉइंट है छात्र बहुपदों वाले समीकरण के प्रति सकारात्मक दृष्टिकोण की जांच कर सकेंगे। ये हो गया आपके शिक्षण प्राप्त उद्देश्य। उसके बाद आता है हेडिंग यहाँ पे शिक्षण सहायक सामग्री। शिक्षण सहायक सामग्री यहाँ पे देख लीजिए इस तरीके से लिखना होता है। इसमें देखिए लिखा गया है लपेट फलक यानी कि लपेट श्यामपट। श्यामपट जो आपके क्लास में लगा होता है ब्लैक कलर का, लपेट फलक का होता है मतलब जो आप रोलिंग बोर्ड अपने साथ ले जाते हैं उस पर आप कोई मॉडल या चित्र बना के या फिर कोई समीकरण या सूत्र लिख के ले जा सकते हैं। और जो यहाँ पे क्लास में श्यामपट होता है उसका आप उपयोग आप अपना श्यामपट कार्य करने के लिए कि किस कक्षा के लिए आप पढ़ा रहे हैं, विषय क्या है, प्रकरण क्या है, ये लिखने के लिए आप करते हैं। चौक लिखने का प्रयोग करते हैं उससे, डस्टर मिटाने का प्रयोग करते हैं, संकेतक जब आप कुछ लिखे हैं श्यामपट पे या फिर लपेट श्यामपट पे उसको संकेत के द्वारा छड़ी की आकार का होता है संकेतक, उससे उसको दिखाते हैं कि क्या पढ़ा रहे हैं, क्या बता रहे हैं। मॉडल और समस्त कक्षोपयोगी शिक्षण सहायक सामग्री। और नेक्स्ट हेडिंग यहाँ पे आपकी पूर्व ज्ञान। पूर्व ज्ञान में देखिए लिखा गया है छात्र बहुपद के बारे में सामान्य जानकारी रखते हैं। अब lesson plan का सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट आता है, सबसे इंपॉर्टेंट हेडिंग आता है प्रस्तावना प्रश्न। प्रस्तावना प्रश्न को इस तरीके से दो कॉलम में डिवाइड करना होता है, पहला छात्राध्यापक क्रियाएं और दूसरा छात्र क्रियाएं। अगर आपके कॉलेज में कहते हैं तीन कॉलम का, तो यहाँ पे एक और कॉलम बना लीजिए, इसमें क्रम संख्या कर दीजिएगा, नंबरिंग करना है सिर्फ। कम से कम यहाँ पे तीन प्रश्न पूछ के अपना प्रकरण निकलवाना होता है, ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पे पाँच से छः प्रश्न पूछ सकते हैं अपना प्रकरण निकलवाने के लिए। प्रश्नों के क्रम में क्रमबद्धता होनी चाहिए, यानी कि पहले प्रश्न का जो उत्तर आएगा उससे दूसरा प्रश्न बनेगा, दूसरे प्रश्न का जो उत्तर आएगा उससे तीसरा प्रश्न बनेगा, तीसरे प्रश्न का जो उत्तर आएगा उससे चौथा प्रश्न बनेगा। ये जिग जैग फॉर्म में होना चाहिए। प्रश्न जो होते हैं बच्चों के पूर्व ज्ञान के ऊपर आधारित होने चाहिए, यानी कि कक्षा दस के बच्चे हैं अगर उनसे प्रश्न पूछ रहे हैं तो कक्षा दस से रिलेटेड ही उनका पूर्व ज्ञान होगा, कक्षा नौ से रिलेटेड उसी लेवल का प्रश्न पूछे, ना कि उससे ज़्यादा हाई लेवल का ग्यारह बारह का मत पूछिए। पहला प्रश्न देखिए यहाँ पे पूछा गया है बीजी बीजी व्यंजक का सामान्य रूप क्या है, तो बच्चे बोलेंगे ए एक्स। यहाँ पे देखिए ए एक्स लिखा गया है। दूसरा है ए एक्स में ए व एक्स क्या है, तो बच्चे बोलेंगे ए अचर है ठीक है, और तथा यक्स चर है। तीसरा है, एक चर व एक अचर वाले पद को क्या कहते हैं? तो बच्चे बोलेंगे एक चर वाला बहुपद। चौथा क्वेश्चन है, यन चर वाले बहुपद को क्या कहते हैं? तो बच्चे बोलेंगे यन बहुपद। अब पांचवा प्रश्न हो जाएगा। पांचवा प्रश्न आप समस्यात्मक ही पूछिए, कुछ कठिन थोड़ा सा बना के पूछिए जिससे ज़्यादातर बच्चे इसके बारे में ना बता पाएँ और शांत हो जाए। तो यहाँ पे देखिए पांचवा प्रश्न है, बहुपद के बारे में आप क्या जानते हैं, विस्तारपूर्वक इस तरीके से पूछ सकते हैं, विस्तारपूर्वक बताइए। तो संभावित उत्तर होगा, यहाँ पे समस्यात्मक भी लिख सकते हैं, संभावित उत्तर भी लिख सकते हैं। जैसे ही समस्यात्मक होगा यहाँ पे आप उद्देश्य कथन अपना बोलिए, बच्चों आज हम बहुपद के बारे में विस्तारपूर्वक अध्ययन करेंगे। अब बच्चों को पता चल गया कि वो पढ़ने वाले हैं बहुपद के बारे में, तो आप पढ़ाना यहाँ पे आप शुरू कर सकते हैं। इसके लिए सबसे पहले आपको प्रस्तुतिकरण लिखना होता है। यहाँ पे टोटल पाँच कॉलम बनाने होते हैं। देखिए यहाँ पे कौन कौन सा कॉलम है, शिक्षण बिंदु, छात्राध्यापक क्रियाएं, लड़के हैं तो छात्राध्यापक क्रियाएं, लड़की हैं तो छात्राध्यापिका क्रियाएं। तीसरा कॉलम है छात्र क्रियाएं, चौथा कॉलम प्रविधि या फिर विधि, और लास्ट में श्यामपट्ट सार। पहला शिक्षण बिंदु में पॉइंट है बहुपद का परिचय। विकासात्मक प्रश्न पूछिए। पहला, x square minus two x कितने पदों वाले वाली समीकरण है? तो बच्चे बोलेंगे दो बहुपद वाली समीकरण। दूसरा प्रश्न है, दो बहुपद वाले समीकरण के में कितने घात वाले बहुपद होते हैं? तो बच्चे बोलेंगे दो घात बहुपद। तीसरा प्रश्न है, बहुपद का परिचय बताइए। समस्यात्मक प्रश्न है तो यहाँ पे संभावित उत्तर हो जाएगा। और प्रश्नोत्तर विधि थी तो प्रविधि वाले कॉलम में यहाँ पे प्रविधि में लिखिए प्रश्नोत्तर विधि। अब बहुपद के बारे में बच्चों को बताइए, छात्राध्यापक कथन में देखिए लिखा गया है, हम जानते हैं कि चर के लिए बहुपद एफ एक्स में यक्स की उच्चतम घात बहुपद की घात कहलाती है एवं घात के आधार पर बहुपद की पहचान होती है कि यह रैखिक है, द्विघात है या त्रिघाती है। इस प्रकार व्यापक रूप से चर यक्स के लिए एफ एक्स बराबर ए एक्स प्लस बी है रैखिक, एफ एक्स बराबर A x square plus B x plus C द्विघाती यहाँ पे समीकरण है, एवं एफ एक्स बराबर A x cube plus B x square plus C x plus D एक त्रिघाती बहुपद कहलाते हैं, जहाँ ए बी सी डी वास्तविक संख्या है तथा ए बराबर कभी भी जीरो के बराबर नहीं हो सकता। इस प्रकार चर यक्स के लिए यन घातीय बहुपद निम्न प्रकार प्रभा यहाँ पे परिभाषित किया जा सकता है, जैसे एफ एक्स बराबर ए एन एक्स की power n plus a n minus one. यहाँ पे ध्यान से देखिएगा, यहाँ पे मैं बता रहा हूँ a n minus one x के घाते n minus one plus dash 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 a one x plus a zero, इस तरीके से आप, जहाँ एन एक प्राकृतिक संख्या तथा ए यहाँ पे a n x square a n minus one a a one a zero वास्तविक संख्याएं हैं। ए एन एक्स के घाते n a n minus one x के घाते n minus one dash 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 a one x a zero इस बहुपद में के पद कहलाते हैं तथा a n a n minus one dash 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 a one a zero इन पदों में के गुणांक कहलाते हैं। ध्यान से सुनिएगा, मैं एक एक चीज़ बता रहा हूँ। बोध प्रश्न फिर पूछेंगे। पहला प्रश्न है बोध प्रश्न में, एफ एक्स बराबर A x cube plus B x square plus C x plus D एक कौन सी बहुपद वाली समीकरण है? तो बच्चे बोलेंगे त्रिघाती, क्योंकि यहाँ पे तीन घात है, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा। ठीक, दूसरा प्रश्न है ए एन एक्स के घाते n, A n minus one x के घाते n minus one dash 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 A one x A zero वाली समीकरण को क्या कहते हैं? तो बच्चे बोलेंगे बहुपद के पद। प्रश्नोत्तर विधि थी तो यहाँ पे विधि वाले कॉलम में लिख दीजिए प्रश्नोत्तर। इसके ऊपर जो आप बता रहे थे यहाँ पे विश्लेषण विधि थी तो अब विश्लेषण विधि लिख दीजिए। और श्यामपट्ट पे जो आपने बताया है उसमें से जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है वही श्यामपट्ट पे लिखा जाता है। सारी चीज़ें श्यामपट्ट पे नहीं लिखी जाती, इंपॉर्टेंट पॉइंट ही श्यामपट्ट पे लिखिए जिससे बच्चों को पता चल सके कि इंपॉर्टेंट क्या है जो आप बता रहे हैं अभी। फिर शिक्षण विधि में दूसरा पॉइंट है द्विघाती बहुपद में शून्यांकों तथा गुणांक में संबंध। विकासात्मक प्रश्न फिर से पूछिए। पहला प्रश्न है ए एफ एक्स बराबर ए एक्स प्लस बी कौन सी समीकरण है? बच्चे बोलेंगे रैखिक समीकरण। दूसरा प्रश्न है रैखिक बहुपद में ए एक क्या है? तो बच्चे बोलेंगे शून्यांक। तीसरा प्रश्न है यहाँ पे द्विघाती बहुपद में शून्यांकों व गुणांकों में संबंध के बारे में आप क्या जानते हैं? संभावित उत्तर हो जाएगा। संभावित उत्तर जैसे होगा यहाँ पे अपना प्रश्नोत्तर विधि वाले कॉलम में लिख सकते हैं आप प्रश्नोत्तर विधि। फिर से इसका छात्राध्यापक कथन में आप विश्लेषण करिए। छात्राध्यापक कथन देखिए लिखा गया है द्विघात बहुपद के गुणनखंड में इनके मध्य पद को दो पदों में इस प्रकार विभक्त किया जाता है कि प्राप्त पद दोनों पदों का गुणनफल बहुपद के प्रथम एवं तृतीय पदों के गुणनफल के बराबर हो। द्विघाती बहुपद में दो शून्यांक वास्तविक तथा काल्पनिक होते हैं। द्विघाती बहुपद में के शून्यांक एवं गुणांक में संबंध निम्न है। एफ एक्स बराबर A x square plus B x plus C के शून्यांक अल्फा तथा बीटा है। तब ए माइनस एक्स एवं एक्स माइनस ए अल्फा एवं एक्स माइनस बीटा बहुपद एफ एक्स के गुणनखंड होंगे। अतः स्थिरांक के के लिए निम्न प्रकार लिखा जा सकता है कि एफ एक्स बराबर k x minus alpha x minus beta, अर्थात A x square plus B x plus C बराबर के ब्रैकेट में x square minus alpha plus beta into x plus alpha beta, या A x square plus B x, यहाँ पे देखिए यहाँ पे मैं बता रहा हूँ A x square plus B x plus C बराबर k x square minus k bracket में अल्फा प्लस बीटा गुणा होगा इसमें एक्स का प्लस के अल्फा बीटा। दोनों पक्षों में एक्स एक्स के गुणांक तथा अचर पदों की तुलना करने पर ए बराबर के, के बराबर बी बराबर माइनस के अल्फा प्लस बीटा तथा सी बराबर के अल्फा बीटा है। उसके बाद नीचे देखिए अल्फा प्लस बीटा बराबर माइनस बी बाई ए तथा अल्फा बीटा बराबर सी बाई ए। अतः बहुपद एफ एक्स बराबर A x square plus B x plus C के लिए स्पष्ट है कि शून्यांकों का योग बराबर माइनस बी बटे ए बराबर माइनस एक्स का गुणांक बटे एक्स स्क्वायर का गुणांक तथा शून्यांकों का गुणनफल सी बाई ए बराबर अचर पद बटे में एक्स स्क्वायर का गुणांक। बोध प्रश्न है यहाँ पे, पहला बोध प्रश्न है द्विघात बहुपद के गुणनखंडों में इनके मध्य पद को कितने पदों में विभक्त किया जाता है? दो पदों में। दूसरा प्रश्न है, बच्चे बोलेंगे दो पदों में। दूसरा प्रश्न है एफ एक्स बराबर A x square plus B x plus C के शून्यांक कौन कौन से हैं? तो बच्चे बोलेंगे अल्फा तथा बीटा। प्रश्नोत्तर विधि तो प्रश्नोत्तर विधि लिख दीजिए। इसके ऊपर वाले कॉलम में देखिए, जब आप छात्राध्यापक कथन बोल रहे थे तो छात्र वाले कॉलम में लिखना है आपको, छात्र ध्यानपूर्वक सुनेंगे तथा मुख्य बिंदु को अपनी अभ्यास पुस्तिका में लिखेंगे। फिर से आप श्यामपट्ट में देखिए लिखा गया यहाँ पे द्विघाती बहुपद में दो शून्यांक वास्तविक तथा काल्पनिक होते हैं, यानी इंपॉर्टेंट पॉइंट जो है आपके पॉइंट जो आपने पढ़ा है उसमें से वही चीज़ वहाँ पे लिखा जाता है। शिक्षण बिंदु में तीसरा पॉइंट है गुणनखंड विधि द्वारा द्विघात समीकरण का हल। विकासात्मक प्रश्न, x square plus B x plus C किस प्रकार का समीकरण है? बच्चे बोलेंगे द्विघात समीकरण। दूसरा प्रश्न है द्विघात समीकरण एफ एक्स बराबर जीरो हो तो उसे क्या कहते हैं? तो बच्चे बोलेंगे द्विघात समीकरण। गुणनखंड विधि द्वारा द्विघात समीकरण का हल के बारे में आप क्या जानते हैं? बच्चे नहीं बता पाएंगे इसके बारे में, तो यहाँ पे संभावित लिख दीजिए। प्रश्नोत्तर विधि थी तो प्रविधि वाले कॉलम में प्रश्नोत्तर लिख दीजिए। अब छात्राध्यापक में कथन में आप उसको बताइए कैसे उसको हल किया जाता है। द्विघात बहुपद एफ एक्स के शून्यांक समीकरण एफ एक्स बराबर जीरो में एक्स के दो मान प्राप्त होंगे। जाहिर सी बात है दो घात है तो दो मान एक्स के प्राप्त होंगे। माना एक्स बराबर अल्फा बहुपद एफ एक्स बराबर A x square plus B x plus C का एक शून्यांक है, तब एफ अल्फा बराबर जीरो होगा, अर्थात एक्स बराबर अल्फा समीकरण एक्स ए एक्स स्क्वायर यहाँ पे A square x plus B x plus C बराबर जीरो को संतुष्ट करेगा। बहुपद A x square plus B x plus C का एक शून्यांक एक्स बराबर अल्फा द्विघात समीकरण A x square plus B x plus C का बराबर जीरो का एक मूल होगा। इस प्रकार यदि एफ एक्स बराबर जीरो एक द्विघात समीकरण हो तो बहुपद एफ एक्स के शून्यांक शून्यक समीकरण एफ एक्स का बराबर जीरो के मूल कहलाते हैं। ठीक, द्विघात समीकरण में चर की अधिकतम घात दो होती है, अतः इसके अधिकतम दो मूल हो सकते हैं। किसी द्विघात समीकरण में के मूल ज्ञात करने की प्रक्रिया को उस समीकरण को हल करने, करना कहते हैं। द्विघात समीकरण को हल करने के लिए एफ एक्स बराबर जीरो मानक रूप में रखते हैं, फिर एफ एक्स व्यंजक के गुणनखंड करते हैं तथा प्रत्येक गुणनखंड को शून्य के बराबर रखकर एक्स के मान ज्ञात करते हैं। एक्स के वे मान ही द्विघात समीकरण को के हल कहलाते हैं। छात्र वाले कॉलम में लिखिए, छात्र ध्यानपूर्वक सुनेंगे तथा मुख्य बिंदु को अपनी अभ्यास पुस्तिका में लिखेंगे। विश्लेषण विधि थी तो यहाँ पे विधि वाले कॉलम में विश्लेषण लिख दीजिए और श्यामपट्ट पे जो आपने तरीका बताया कैसे इसको हल किया जाता है द्विघात समीकरण को, उसी को ही लिख दीजिए यहाँ पे। फिर से बहुत प्रश्न पूछे लास्ट में, द्विघात समीकरण को हल करने के लिए किस मानक रूप में लिखते हैं? तो बच्चे बोलेंगे एफ एक्स बराबर जीरो। दूसरा प्रश्न है द्विघात समीकरण में चर की अधिकतम घात कितनी होती है? तो बच्चे बोलेंगे दो। अब यहाँ पे प्रस्तुतिकरण समाप्त होता है, मूल्यांकन प्रश्न आता है। मूल्यांकन प्रश्न में यहाँ पे पांच प्रकार के प्रश्न पूछे गए हैं। पहला प्रश्न है A n comma A N minus one dash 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 A one comma A zero में के पदों को कहते हैं। डैश डैश यहाँ पे चार ऑप्शन है, गुणांक, बहुपद, दो, दोनों, इनमें से कोई नहीं। दूसरा प्रश्न है, बहुपद एफ एक्स में एक्स की उच्चतम घात बहुपद की डैश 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 कहलाती है, घातांक या फिर गुणांक। आपने जो पढ़ा है उसी से प्रश्न पूछना है आपको, अलग से नहीं पूछना है। तीसरा प्रश्न है, घात के आधार पर बहुपद की पहचान होती है, सत्य है या फिर असत्य। चौथा प्रश्न है, बहुपद का परिचय लिखिए। और पांचवा प्रश्न, द्विघात समीकरण के मूल ज्ञात करने के लिए प्रक्रिया को क्या कहते हैं। लास्ट में आता है गृह कार्य। गृह कार्य में देखिए दिया गया है बच्चों को घर से करके लाने के लिए कार्य। द्विघाती द्विघाती बहुपद के शून्यांकों तथा गुणांकों में संबंध लिखिए। ये हो गया आपका lesson plan. लास्ट में परीक्षक टिप्पणी यहाँ पे देगा आपका कि आपने जो पढ़ा है उसमें से क्या कमियाँ आपके अंदर, क्या अच्छाइयाँ, सारी चीज़ें लिखेगा वहाँ पे। तो ये था आज का lesson plan. अगर आप लोगों को आज का lesson plan पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा। इस वीडियो की पीडीएफ नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं लिंक दे दूँ, वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। और अगर आप लोगों को रेगुलर बेसिस पे ऐसे ही lesson plan की जरूरत है तो प्लीज़ Roshan Ki Class यूट्यूब चैनल से जुड़ जाइए, बिल्कुल फ्री है जुड़ना। नीचे लाल कलर का सब्सक्राइब बटन उस पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को दबा के रखिए। और इसके अलावा आपको किसी भी क्लास का किसी भी विषय का lesson plan चाहिए तो सबसे पहले Roshan Ki Class यूट्यूब चैनल पर जाके अलग अलग विषय का प्लेलिस्ट बना हुआ है, जैसे हिंदी का प्लेलिस्ट है, सामाजिक विज्ञान का है, मैथ का है, साइंस का है, इंग्लिश का है, कंप्यूटर का है, अर्थशास्त्र का है, संस्कृत का है, कई प्रकार के वहाँ पे सब्जेक्ट की प्लेलिस्ट है। सभी विषय के आपको lesson plan मिल जाएगा, वहाँ से जाके आप देख सकते हैं। आपके अनुसार अगर अगर वहाँ पे lesson plan नहीं अवेलेबल है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। मैं एक से दो दिन के अंदर आप लोगों की वीडियो आप तक पहुँचा दूंगा Roshan Ki Class यूट्यूब चैनल के माध्यम से। सिर्फ आपको छोटा सा काम करके रखना है कि नीचे लाल कलर का जो सब्सक्राइब बटन उस पर क्लिक करके सब्सक्राइब करके रखना है, साथ ही साथ बेल आइकन को दबा के रखना है। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।